Hamara Payara Jharkhand. झारखंड का परिचय। चारों तरफ पहाड़ियों एवं वनों से भरा हमारा राज्य झारखंड प्रकृति का मनोरम स्थल है। एक बार जो यहाँ आता है फिर यहीं का होकर रह जाना चाहता है। यहाँ की स्वर्णिम भूमि वन संपदा से संपूर्ण है। इसकी प्रकृति छटा अनूठी है। झारखंड का राजकीय भाषा हिंदी है और यहाँ का राजकीय पक्षी कोयल है, राजकीय पुष्प पलास है तथा राजकीय जानवर हाथी है। झारखंड का इतिहास। जंगलों से भरा इस प्रदेश को झारखंड नाम से संबोधित किया और आज नवोदित राज्य का नाम झारखंड हो गया। इसका इतिहास भी अत्यंत प्राचीन है। ईसा के लाखों वर्ष पूर्व के पत्थर के हथियार, बर्तन आदि यहाँ मिले हैं। पहले झारखंड, बिहार और उड़ीसा संयुक्त रूप में एक राज्य थे। झारखंड एक अलग राज्य। 1936 ईस्वी में बिहार और उड़ीसा अलग राज्य बन गया। बिहार के साथ झारखंड राज्य का विकास अच्छी तरह नहीं हो रहा था, इसलिए झारखंड को अलग राज्य बनाने के लिए झारखंड में बहुत दिनों तक आंदोलन चलता रहा और 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार से झारखंड अलग राज्य बना और झारखंड भारतीय गणतंत्र का 28वां राज्य बना। नए इस राज्य में 18 जिले थे, बाद में झारखंड के 24 जिले बने। 15 नवंबर को झारखंड का जन्म दिवस और स्थापना दिवस मनाया जाता है। झारखंड की चौहद्दी। झारखंड के उत्तर में बिहार, दक्षिण में उड़ीसा, पूर्व में पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में छत्तीसगढ़ एवं उत्तर प्रदेश है। झारखंड का भूगोल। झारखंड का क्षेत्रफल उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। झारखंड की लंबाई चार सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर तथा चौड़ाई 380 किलोमीटर लगभग है। झारखंड राज्य में तेईस हजार छह सौ पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में वन है। झारखंड राज्य की सबसे लंबी नदी स्वर्णरेखा नदी है। झारखंड में पंचायतों की संख्या चार हजार तीन सौ बावन है और जिलों की संख्या 24 है। झारखंड के पर्व त्योहार। झारखंड में विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं, इसलिए यहाँ विभिन्न प्रकार के त्योहार भी मनाए जाते हैं। हिंदू यहाँ पर दशहरा, दीपावली, होली, रक्षाबंधन, रामनवमी इत्यादि मनाते हैं। मुसलमान ईद, बकरीद, मुहर्रम इत्यादि और ईसाई धर्म के लोग क्रिसमस, गुड फ्राइडे तथा जैन धर्म के लोग महावीर जयंती और सबसे प्रमुख आदिवासी लोग सरहुल, कर्मा, टुसु आदि त्योहार मनाते हैं। झारखंड एक अलग राज्य।
2022 में झारखंड की कुल जनसंख्या चार करोड़ सोलह लाख बारह हजार नौ सौ इक्यावन है, जो कि वर्ष 2011 की जनसंख्या से सत्तासी लाख अधिक है। वर्ष 2011 में झारखंड की कुल जनसंख्या तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस थी। झारखंड में तीस के करीब जनजातियां रहती हैं, जिनमें संथाल, मुंडा और उरांव के तीन प्रमुख जनजातियां हैं। झारखंड में चावल और गेहूं दोनों फसलें होती हैं। आदिवासी चावल और पक्षियों के मांस में बेहद रुचि रखते हैं। यहाँ मदिरापान, शराब का भी व्यापक रूप से प्रचलन है। देश में खनिज की दृष्टि से झारखंड अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ कोयला, लोहा प्रचुर मात्रा में विद्यमान है। यहाँ उद्योग धंधे भी है। मुख्य रूप से जमशेदपुर, रांची में प्रमुख रूप से कारखाने उपलब्ध है। तांबा, क्रोमाइट, मैग्नीज और बॉक्साइट यहाँ प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। झारखंड की नदियाँ। झारखंड की नदियाँ बरसाती होती है, इसलिए इनमें बरसात के दिनों में ही पानी होती है तथा यह गर्मी के दिनों में सूख जाती है। झारखंड की सबसे लंबी नदी स्वर्ण रेखा को कहा जाता है तथा दूसरी सबसे बड़ी नदी दामोदर है। दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है। निष्कर्ष। नए राज्य के निर्माण से यहाँ के लोग अत्यंत सुखी हैं। इस प्रदेश में अनेक संभावनाएं हैं। झारखंड राज्य बने लगभग 21 वर्ष बीत चुके हैं, किंतु अपेक्षित विकास नहीं हो पाया है क्योंकि यहाँ के लोग जागरूक नहीं हैं। आशा है कि आपको hamara Payara Jharkhand अच्छा लगा होगा और पसंद आया होगा तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।